नमस्कार मैं हूँ आपके साथ मौनिका गुपता और आप देख रहे हैं हर खबर हर याना हमारे खास बुलिटन आज का सवाल में आपका स्वागत है आज की सवाल में आज का मुद्दा है पंजाब में जिस तरीके से प्रधान मंत्री नरिन्रमोदी की सुरक्षा में चूप को लेकर तो वहीं पंजाब सरकार का कहना है कि ये सिर्फ और सियासी ड्रामा है आपको बता दे कि लगातार यहां पर आरोप प्रत्यारोप लगाई जा रहे हैं और आपकी इस मुद्दे पर क्या रहा हैं आप क्या सोचते हैं वाकई प्रधान मंत्री नरिन्रमोदी की सुर सद लगातार हो रही है आपके टीवी स्क्रीन पर आप देख रहे हैं एक नमबर फ्लैश हो रहा है उस नमबर पर आप कॉल करें और अपनी राय दे के इस पर आपकी क्या राय है दरसल पांच जनवरी को पीम नरिंगर मोधी पंजाब दौरे पर थे उन्हें फिरोशपुर मे रैली को संबोधित करना था मौसम खराब होने के वज़े से हवाई मार्क से वो नहीं जा सके जिसके बाद वो सड़क मार्क से फिरोशपुर रमाना हुए रास्ते में प्यारे आणा गाओं के पास कुछ प्रदर्शन कारियों ने जाम लगा दिया जिसके बाद पाकिस्तान बॉर्डर से कुछ दूर हाईली संसिटिव जोर में पीम को 20 मिनट खड़ा रहना पड़ा फिर उनका काफिला बापस लोटा इसका मतलब कही ना कहीं जो सुरक्षा थी उसमें चूक देखी गई और प्रदान मंतरी रैली तक नहीं पहुँच पाए और उनको उनकी रैली र नहीं गए हैं और इसको सुरक्षा में चूक का बहाना बनाया जा रहा है तो इस पर आपकी क्या राय है आप क्या समझते हैं यह जो पूरा प्रकरन हुआ है इससे आप क्या समझते हैं क्या वाकई प्रदान मंतरी नरेंडर मोदी ने जो 20 मिनर तक वेट किया दिजार किया वाकई सुरक्षा में दे रही थी या फिर जो रैली जहां पर रैली थी वहाँ पर लोगों की भीड़ी खटा नहीं हुई क्या वाकई प्रदान मंतरी नरेंडर मोदी वहाँ पर नहीं गए क्योंकि यही आरोप प्रदेश सरकार की तरह से लगाए जा रहे हैं कि सुरक्षा में कोई कमी नहीं थी सिर्फ इसलिए प्रदान मंतरी नरेंडर मोदी रैली में नहीं गए क्योंकि वहाँ पर भीड़ नहीं थी तो ऐसे में आपकी क्या राय है समुद्दे पर आप क्या समझते हैं पंजाब में पीम की सुरक्षा में वाकई चूक हुई थी क्योंकि कॉंक का कहना है कि ये सिर्फ सियासी ड्रामा है तो गुरगाओं से हमारे साथ राजिश जुड़ चुके हैं राजिश आपकी क्या राए है समुद्दे पर मैंडम जी महां तो मत mortal जो आपको आप अब च्राजे नहीं है का राच र है में टुछ नहीं है नहीं भाना रही हुए कि तही डुध को जीनलिया नहीं आधे नहीं प्रदान मंतरी पुरे देश का होता है बेडम जी एक लाव हो यह नहीं कि पीजेपी का है जी तो साफ सर्पर आपका कहना है कि इस मुद्धे पर जबरदस्ती सियासत हो रही है और किसी तरह का कोई सुरक्षा में चूक रही है सिर्फ और सिर्फ सियासी ड्रामा हो रहा है पंजाब में पीम की सुरक्षा में वाकई चूक हुई है या फिर ये सियासी ड्रामा है या फिर कोई बड़ी साज़िश थी क्योंकि लगातार इस मुद्धे पर सियासत होती हुई नजर आ रही है मामला दरसल क्या है यह आपको बता देती हूँ प्रदान मंतरी पंजाब दोरे पर वो थे और उन्हें फिरोस्पूर में एक रैली को संबोधित करने जाना था मौसम खराब होने की वज़े से हवाई मार्क से वो नहीं जा सके जिसकी वज़े से वो सड़क मार्क से फिरोस्पूर रवाना हुए रास्ते में गाउं के पास एक गाउं था उसके पास प्रदेशन कारियों ने जाम लगा दिया जिसकी वज़े से प्रधान मंत्री नमोदी के एक काफिले को और उनको 20 मिनट तक ही दिजार करना पड़ा और यही कारण रहा कि सुरक्षा में चूक इसको भारते जिंता पार्टी बता रही है और यही कारण रहा कि प् फिलाल आपकी टीवी स्कूर्ण पर लगातार हम नमर फ्लैश कर रहे हैं आप इस नमर पर कॉल करें और हमें अपनी राय पहुचाएं बताएं कि आप इस मुद्धे पर क्या समझते हैं आपकी क्या राय है इस मुद्धे को लेकर जस तरीके से जो राजनीती हो रही है और वाकई जो सुरक्षा में चूख की बात भारते जिंता पार्टी कह रहे हैं कि वाकई ये बात है या फिर जिस तरीके से बड़ी साज़िश बीजेपी बता रही है इसको लेकर कि प्रधान मंत्री की जान पर आपड़ी और ये जो सुरक्षा में चूख हुई है इससे पता चुरता है कि प्रदेश सरकार जो है वो कितनी गंभी रहा और कितनी नहीं है ये तमाम जो आरोप हैं वो भारते जिंता पार्टी की तरफ से लगाए गए इकबाल सिर्सा से हमारे सब्सक्राइब क्या है आपकी राए और क्या आप कहना चाहते हैं अलो जी इकबाल इस मुद्दे पर आपकी क्या राए है इकबाल अपनी टीवी का जो वाली में उसको काम करें अजी मैदम जी हमारे तो यह रहा है जी हमारे लोग देश के लोग इतरे बुरे नहीं है जो प्रदार मंत्री का इस तरह से वहिशकार करते हैं या आपके सामने तो आपका कहना है कि यहां पर इस मुद्दे पर सियासत हो रही है तो बिवानी से हमारे सदिक दर्शक जो चुके हैं क्या राए है आपकी मड़म नमस्कार मड़म हम तो यह कहेंगे कि हमें तो लग रहा है यह राजनीती हो रही है आप एक बार बताओ जो ठीक है भाई पी एमें देश के प्रदान मंत्रें तो ऐसा नहीं होना चाहिए था जो हुआ वो गलत हुआ हमें तो लगता है विस पूरे मामले की जांच हो हैं लेकिं जिस तनी 學 है पूज़ा पाठ कर रहे हैं कोई जाप कर रहे हैं सिस्क्राइब कि पूज़ा पार्ट करना अच्य बात लेकिन एक माहाल एजा रहा है वो ठीक बात नहीं है माडम कॉंग्रिस की वर से भी अब यह तो सिर्फ ड्रामा कर रहे हैं हम तो यह कह रहा है कि Jaant 真的 रहा थाी कर लिए पर लुद्हना से हमारे साओ बैए किया राइ आप की on प्रकाश की ऊप्रकाश की कि कहना चाहते हैं जी क्यों लगता है आपको कि इस साजिश है और कौन इसको प्लान करेगा जी शुक्रिया आपका ओम प्रकाश जी अपनी राहे हम तक पहुंच आने के लिए तो कई लोग जुड़ रहे हैं और अलग-अलग प्रतिक्रियाएं उनके तरफ से आ रही है कुछ का कहना है कि इस साजिश है तो कुछ का कहना है कि इस सियासी ड्रामा है और लगातार इस मुद्धे को लेकर सियासत होती हुई नजर आ रही है तो आपकी क्या राहे है इस मुद्धे पर टीवी स्क्रीन पर लगातार नमबर फ्लैश किया जा रहा है इस पर कॉल करके अपनी राय हम तक पहुंचा सकते हैं बाबा सिंग जैसल हमारे साथ जोच चुके हैं क्या कुछ आपका कहना है क्या है आपकी राय मेरी यह राय है जी जो हुआ वैसे जो गल्तुबा देश के प्रदानमंत्री है इनके साथ ऐसा नहीं होने चाहिए था चाहिए कितना भी एजिटेशन करें लेकिन प्रदानमंत्री को जड़े नहीं दिखाना है यह रोकना नहीं चाहिए था फिर भी जो राजमीटी हो रही है तो यह दिल्कुल गल्ता है प्रदानमंत्री का जो ब्यान है न जी वो एक महाल बिखाडने बारा है यदि कोई बीजेटी कारे करते इतने बढ़क जाए चड़ासी की दिला कतले आ बज़े फिर क्या बड़े देश में उनकी जान को कोई खतरा नहीं था प्रदानमंत्री की सुरक्षा में चूक हुई है इस स्यासी ड्रामा है या फिर माहल बनाया जा रहा है कई लोग चागते हैं कि इस पर जाच होनी चाहिए आपकी क्या राय है आप क्या चाहते हैं ये जर्दाएए रवी हमारे साथ जुड़ चु के हैं रवी क्या आपकी राय है क्या आप कहना चाहते हैं रवी आप तक कवास पहुंच रही है चलि संपर्क हमारा तूट गया है फिलाल आपकी क्या राय है आप इस नंबर पर कॉल करके हमें अपनी राय दे सकते हैं और बताएं कि क्या आपको लगता है जिस तरीके से इस पूरे मुद्धे पर जमकर सियासत हो रही है आरोप प्रत्यारोप हो रहा है बीजेपी कॉंग्रिस पर बड़े गंबीर आरोप लगा रही है प्रधार मंतरी की सुरक्षा में चूप को लेकर यहां पर आरोप लगाय जा रहे हैं प्रदेश सरकार पर पंजाब सरकार पर बड़ी चूक होई है और इसकी जिम्मिदार पंजाब सरकार है तो वहीं पंजाब सरकार की तरफ से कहना है कि क्यूंकि रैली इस थल पर लोग एक खटा नहीं हुए थे इसलिए वहाँ पर पीम नहीं पहुंचे और यहाँ पर सुरक्षा की चूक का एक बहाना बनाया गया है जोगी गलत है और इसको पंजाब सरकार की का कहना है कि यह सिर्फ और सिफ सियासी ड्रामा है इस पूरे मुद्धे पर आरोप प्रत्यारोपत हो रहे हैं लेकिन आपकी क्या राय है आम जंता क्या समझती है इस पूरे मुद्धे पर यह आफ जरूर बताएं तो यह जो आपकी राय हम जाना चाहते हैं आप अपनी राय जरूर दे स्मुद्धे पर आपको बताते कि पांच जन्वरी को पीम नर्निरमोधी पंजाब दोरे पर थे और उन्हें फिरोशपूर में वैली को संबोधित करने जाना था और मौसम खराब होने के वज़ा से हवाई मार्क से वो नहीं जा सके जिसकी वज़े से उन्हें सरक मार्क से फिरोशपूर जाना पड़ा और रास्ते में कुछ लोगों ने उनको काले ज़र्ने दिखाए और साथी साथ प्रदर्शन किया जिसको लेकर प्रधान मंत्री नर्निरमोधी की सुरक्षा में इसको चूक माने गया औ और बीस मिनट तक उन्हें इंतजार करना पड़ा मौली से संदू हमारे दर्शक जुड़ चुके हैं संदू क्या कुछ आपका कहना है इस पूरे मुद्द पर क्या है आपकी राए यह गलत हुआ है ऐसे नहीं होना चाहिए प्राइमिस्टर तो सभी के प्राइमिस्टर है और जब उन्होंने तीन कानून वापिस ले लिए तो ऐसे नहीं होना चाहिए था तो आपको क्या लगता है कि वाकरी यह साजिश है या पर स्यासी ड्रामा हो रहा है मुझे तो शयासी लग रहा है मैड़ाउं भी शयासी ड्राबा चल रहा है क्योंकि उनको कांगरस ने को ऐसे नी करना चीए था अगर उनका रेली रखी थी तो उनको पूरी कंटेनी चीए ती उनको आने दिना चीए था उनको रोड की जुम्मेदारी तो उनकी बंती थी ना म मजाब सरकार की जी शक्रिया आपका संदू अपनी राये हम तक पहुचाने के लिए गयी तो लोत साथ जुड़ रहे हैं दर्शक हमारे सब्लगातार जुड़ रहे हैं अपनी राइ बता रहा हैं कुछ का कहना है कि मजाब सरकार से चूक हुई है सुरक्षा में प्रधान मंत्री देश के प्रधान मंत्री हैं और उनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी सरकार की होती है प्रदेश सरकार की होती है ऐसे में चूक कैसे हुई तो कुछ का कहना है इस पूरे मुद्देप पर जांच होनी चाहिए परताल होनी चाहिए कि आकर मामला क्या है जिस तरह के से Congress लगातारी आरोप लगा रहे है कि क्योंकि rally में कुरसियां खाली थी और इसलिए प्रधान मंत्री वाहां नहीं पहुंचे और सुरक्षा की चुक का बहाना बनाय जा रहा है सियासी ड्रामा हो रहा है यह आरोप Congress की तरफ से लगाय जा रहे ह है ये हमारे लिए जाना बहुत ज़रूरी है आपकी टीवी स्क्रिम पर लगातार ये नमबर फ्लैश किये जा रहे हैं आप अपनी राए दे कॉल हमें करे और बताए कि आप इस मुद्धे पर क्या समझते हैं पंजाब में पीम की सुरक्षा में चूक हुई थी लगातार भरत पर देसे लोटना पड़ा तो ऐसे में वह अपनी रैली तक नहीं पहुँच पाए और रैली को संबोधित नहीं कर पाए सुरक्षा में पड़ी चूक इसको माना गया वहीं प्रदेश सरकार पंजाब सरकार का कहना है कि क्योंकि उस रैली में जिस रैली को संबोधित करने क के लिए प्रधान मंत्री जा रहे थे उस्रेली में कुर्सियां खाली थी और वहां लोग नहीं पहुंचे थे है एचार मनोत्रा हमारे साथ जुड़ चुके हैं क्या कुछ कहना है आपका मनोत्रा जी और क्या आपकी राए है मेरा मैंनम जी यही कहना है कि एक तो यह राए का पहाड बना रहे हैं जी बात दरस जो मुद्ध है वो समझने पारे कि किसानों का जो था इन से विरोध था परतिशोध था वो नराज थे इस लिए उनको मोजी साब को नहीं जाने देते थे प्रभूनी की ब्राणिंग से यह हुआ रुसमे मेरी वगज़ पुलिस की है जी शुक्रिया आपका अपनी राय हम तक पहुंचाने के लिए है चार जी तो यहां पर कई लोगों की कई प्रतिक्रिया है सामने आ रही है अलग अलग बात लोग कह रहे हैं और अपनी राय हम तक पहुंचा आ रहे हैं कुछ का कहना है कि राय का पहार बनाया जा रहा है तो क कुछ का कहना है कि जाच इस पूरे मुद्धे पर होनी чागए तो कुछ का कहना है कि इस सुरक्षला में वापिक चूख हुई है आपकी क्या राय है इस मुद्धे पर लगातार हम नंबर फ्रैश कर रहे हैं आप अपनी तीवी स्क्रीन पर जो नंबर देख रहे हैं इस पर क सबस्क्राइब प्रवर्श्री फाट तूट में क्यों नहीं बोलती मैडम ची। आज जो मुद्धा है वो हमने अलग रखा है आप इस मुद्धे पर अपनी राय हम को दें आपका इस मुद्धे पर क्या कुछ कहना है या एक जरूर यह से फिर्दम हां किये उस्माद्य में आपकी जो आवाज है वह शासन प्रशासन तक हम पहुंचाए तो इस मुद्ध पर आपकी क्याए रहा है मेरी तो तो यह प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी की सुरक्षा में शूक पर सियासत हो रही है या फिर ये बड़ी साजिश है जैसा कि आरोप भार्टे जिन्ता पार्टी के तरफ से प्रदेश सरकार पर पंजाब सरकार पर लगाया जा रहा है आपको बता दे कि फिरोश्पूर में प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी को रैली के लिए जाना था रैली को संबोधित करना था लेकिन जब सड़क मार्क से वो गुजर रहे थे तो महाँ पर कुछ प्रदेश उनकारी आए काले जंडे उन्हें दिखाए गए जिसकी वज़े से 20 मिनट तक इंतिजार पूरे काफिले को प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के काफिले को करना पड़ा और इसको सुरक्षा में बड़ी चूप माना गया और इसी वज़े से उस रैली को रद किया गया भारते जंता पार्जे के तरफ से लगातार यारोप लगाए गए कि बड़ी साज़िश की बू यहां से आ रही है और प्रदेश सरकार की बड़ लापरवाह यहां पर दिखती है पंजाब सरकार की तो ऐसे में पंजाब सरकार की तरफ से भी ये कहा गया कि क्यूंकि उसे रैली में कुरसियां खाली थी और लोग नहीं पहुँचे थे और इसलिए प्रधान मंतरी वहाँ पर नहीं गए सुरक्षा में चूक सिर्फ बहाना है और सियासी ट्रामा है इस पर आप क्या समझते हैं सियासत दान का क्या कुछ कहना है आरो प्रत्यारोप हो रहे हैं लेकिन आम जनता इस मुद्धे पर क्या समझती है आम जनता के क्या विचार है आम जनता के चश्मे से उसको क्या दिखता है ये जानना हमाले जरूरी है सीले टीवी स्कृन कर आपकी टीवी स्कृन पर लगाता नमबर फ्लैश की जा रहे हैं आप इन नमबर पर कॉल करें और अपनी राय हम तक पहुंचाएं कि इस मुद्दे पर आपकी क्या राय है, आम जनता की क्या राय है, पंजाब में पी M की सुरक्षा में जो चू को यह उसको लेकर लगातार सियासत हो रही है बागपस से संजय हमारे साथ जुड़े हैं, संजय क्या है आपकी राय क्या आप कहना चाहते हैं जी मैं ये कहना चाहता हूँ परदान मंत्री देश के परदान मंत्री होते हैं ने की पंजाब के ने की किसी विशेश दल के उनका सम्मान पूरा देश मन से करता है ये वाकई सोच निये हैं अगर परदान मंत्री को कहीं इस तरह रोका जाता है सुरक्सागार्णों से और वैस देनी जी शुक्री आपका संजय अपनी राय हम तक पहुंचाने के लिए तो लगातार दर्श्रक हमें कॉल कर रहे हैं अपनी राय दे रहे हैं कुछ का कहना है कि इस पूरे मामली की जाच होनी चाहिए अगर वाकई सुरक्षा में चूक हुई है तो ये शर्मनाक है और कुछ का कहना है कि ये सिर्फ सियासी ड्रामा हो रहा है तो कुछ का कहना है कि यहाँ पर इस पूरे मुद्धे पर जाच होनी चाहिए जिस तरीके से अलग अलग तरीके की प्रत्रिक्रियाय आ रही है ये जानना हमाले बहुत जरूरी है कि आम जंतस पर क्या समझती है क्योंकि सिय असत्दान अपनी अपनी बात कह रहे हैं भारते जंदा पार्टी की तरफ से कहा जा रहा है कि पंजाब सरकार की तरफ से ये बड़ी लापरवाही बढ़ती गई है और बड़ी साजिश यहाँ पर बताया गया भारते जंदा पार्टी की तरफ से तुम्हें पंजाब सरकार का कहना है कि जिस रैली में प्रधान मंत्री जा रहे थे उस रैली में कुरसियां खाली थी भीड नहीं थी और इसलिए प्रधान मंत्री वहाँ नहीं पहुंचे और जान पूछ कर सुरक्षा में चूक का बहाना बनाया गया बुवन चंद हमारे साथ जोचो के हैं बुवन क्या कुछ आपका कहना है क्या है आपकी राय समुद्देपर मेडम मेरे तो ये पहने में मुझे तो ये लग रहा है कि ये शुची सम्दिश साजिस के तहत हो रहा है कुछ नहीं है खाली है बुवन हमारे साथ जोड़ने के लिए अपनी रायम तक पहुचाने के लिए तो आप भी अपनी राय दे सकते हैं और बताएं कि क्या आप समझते हैं इस मुद्देपर स्यासर जिस तरीके से लगातार हो रही है और इस मुद्देपर लगातार हम देख रहे हैं भारते जनता पार्टी और कॉंग्रुस की तरफ से एक दूसरे पर बड़े आरोप लग लगातार फ्लैश किया जा रहा है आपको क्या लगता है सुरक्षा में चूक पर सियासत हो रही है या फिर वाकई कोई बड़ी साजिश थी सुरक्षा में चूक की क्योंकि भारते जिनता पार्टी की तरफ से लगातार यह बड़े और गंफीर आरोप पंजाब सरकार की तरफ से लगाए पंजाब सरकार पर लगाए जा रही है विवानी से जगदीश हमारे साजर चुके हैं जगदीश क्या है आपकी राय और क्या कुछ कहना है आपका हमारी रहे तो यही है जी परदानमंत्री को रोकना बहुत गलत है जी कोई छोटी मोटी चीज नहीं होती देश का रज्जा है जी लेकिन जी इसमें कुछ से नूभी कैदे दुख्याप हुआ कभी 500 आदमी थे यह सत्थी है कि यह टेलीवीजन आड़े आप पे बता सको हमने हमारे सब जुनने के लिए अपनी राय हम तक पहुंचाने के लिए तो आप भी अपनी राय पहुंचाए पब्लिक क्या समझती है यह पब्लिक है सब जानती है इसलिए जो सियासत हो रही है इस मुद्धे पर आप क्या समझते है इस पर अपनी राय हम तक जरूर पहुंचा पर पहुंचे काले जंडे दिखाये गए भारतिय जंता पार्टी का कहना है कि यहां पर सुरक्षा में बड़ी चुक हुई है क्योंकि प्रधान मंत्री नरेंदर मूदी के काफिले को 20 मिनट तक महां पर इंतिजार करना पड़ा था नुदियाना से मनीश हमारे साथ जुर चुके हैं मनीश क्या है आपकी राय समुद्दे पर और क्या आप कहना चाते हैं देश के प्रधा मंत्री के साथ प्रधान में ऐसे हो रहा है इसका तुए दुनिया में क्या असर जाएगा जी दुनिया अगर कोई पधामंद्री और भारत के दोरे पर आता है तो वो गये करेगा कि यह जब भारत में भारत के पधामंद्री पार्ची की जमारी को रेगा जी तो यह बहुत बरी संसा घड़ना है और पल्याब सरकाल को इस पर बहुत सोचना किए कि उसने किया क्या है जब उनका रूट क्लियर नहीं था आप उनको फार्मना का ज़ना कि यह कि आपको सरक्ष्षा नहीं नहीं है आप मत जाओ जी शुक्रिया आपका अपनी राहिम तक पहुंच आने के लिए तो अलग-अलग प्रत्विक्रियाएं लोगों की तरफ से आ रही है कुछ का कहना है कि यह जो पूरी घटना हुई है सुरक्षा में चूक हुई है इसका असर अंतराश्चनिस तरपर क्या पड़ेगा भारत की छवी खराब होगी तो कुछ का कहना है कि इस पूरे मुद्दे पर जाच होनी चाहिए परताल होनी चाहिए वाकई कोई साजिश थी या फिर ये सियासी ड्रामा चल रहा है और इस पूरे मुद्दे पर लगातार भारती जिन्ता पार्टी और कॉंग्रेस एक दूसरे पर आरोप प्रत्य आरोप लगा रहे हैं जहां भारती जिन्ता पार्टी का कहना है कि पंजाब सरकार की तरफ से बड़ी लापर वाही बढ़ती गई है सुरक्षा में चूक हुई है तो वहीं कॉंग्रिस का कहना है पंजाब सरकार का कहना है कि क्योंकि वो रैली स्थल जहां पर प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी को पहुँचना था वो खाली था वहाँ पर लोग नहीं पहुँचे थे, सीटे खाली थी, इसलिए प्रदान मंत्री वहाँ पर नहीं पहुँचे और बहाना सुरक्षा में चूक का बनाया गया इमाचल से जस्वन सिंग हमारे साथ जुड़े हैं, जस्वन क्या कुछ कहना है आपका, क्या है आपकी राय इस मुद्देपर? इस मुद्देपर ये राय है, जी के प्रदान मंत्री की सरक्षा में चूक हुई है, वो बहुत बड़ी गलती करी है पुझाब की सरकार में, मतलब कॉंग्रे सरकार में और ये बहुत जुरुबाग्या की बात है कि हमारे देश में आम आत्मी की निए प्राइमिनिस्ट्री गुन सकता तो आम आत्मी का क्या होगा? जी और इस बहुत गलत काम हुआ है जी हमारे देश में और पुझाब में राश्वती शाथिन आज की देट में लगना बहुत जिए है जी अलो जी शुक्रिया आपका अपनी रायम तक पहुँशाने के लिए तो आप भी कॉल करें टीवी स्क्रीन पर लगातार नमबर फ्लैश किया जा रहा है बताएं कि आपकी क्या राये आप क्या सोचते हैं फिलाल इस बुलचन में ताहिए आप देखते रहे यहार कबर हर्याना नमस्कार